Hello everyone, welcome back to my channel. अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। तो आज हम बनाने वाले हैं अजवाइन के पत्ते के पकौड़े, जो कि बहुत ही हेल्दी और टेस्टी होते हैं। तो ये मेरा किचन गार्डन है, आप देख सकते हैं काफ़ी सारे अजवाइन के पत्ते हैं यहाँ पे। तो हम इसे तोड़ लेते हैं फटाफट से। ये देखिए बहुत ही हेल्दी और टेस्टी होती हैं। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे सारे पत्ते को तोड़ लिया है जितना मुझे बनाना है। एक बाउल आप देख सकते हैं और इसे हम डाल देंगे पानी में। बहुत ही हेल्दी, टेस्टी और हेल्थ बेनिफिट्स है इसके। तो ये देखिए पत्ते को इस तरह से पानी में डाल के सोक कर लेंगे और फिर इसे हम बाहर निकाल लेंगे। ये देखिए मैंने सारे पत्ते को बाहर निकाल लिया है। ये डाइजेशन के लिए अच्छा होता है और इसे खाने से एसिडिटी नहीं होती है। तो बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी होती है। तो हम इसमें डालेंगे एक ऑनियन इस तरह से स्लाइसेस में कट करके। इस तरह से आप आराम से आराम से इसे किचन गार्डन में लगा सकते हैं और जब चाहे बना के खा सकते हैं। बहुत ही हेल्दी और टेस्टी होती है और बनाना भी बहुत ही सिंपल है। तो आज मैं आपको इसे बना के दिखाऊंगी। देखिए इस तरह से ऑनियन ऐड कर देंगे हम इसमें। देखिए इस तरह से लंबे लंबे शेप में हम इसे कट कर ले रहे हैं। और ये देखिए इसे हम क्रश करेंगे। कुछ लोग क्या होता है डायरेक्ट पत्ते को बना देते हैं, पर क्रश करके बनाने से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और इसकी खुशबू भी बहुत ही बढ़िया होती है। इस तरह से आप क्रश करके बनाएंगे तो ज़्यादा टेस्टी लगेंगे ये पकौड़े। इस तरह से देखिए इस तरह से प्याज और जो अजवाइन के पत्ते हैं दोनों को हम क्रश कर लेंगे इस तरह से। इससे ये इसका जो टेस्ट है दुगना बढ़ जाएगा और खुशबू भी बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है ऐसे करने से। और ये बनाने में भी फिर इजी रहता है, आप इजीली इसे बना सकते हैं। तो पत्तों को मैंने क्रश कर लिया है हाथों की मदद से। और इसमें हम डालेंगे बेसन। तकरीबन आधा कप हम मैं यहाँ पे बेसन ऐड कर रही हूँ। इस तरह से थोड़ा थोड़ा करके बेसन डालेंगे, एक बार ज़्यादा बेसन नहीं डालेंगे। और हमें पानी अभी ऐड नहीं करना है क्योंकि पत्तों में काफ़ी ज़्यादा मॉइस्चर था जिससे हमें जिस जो कि बेसन सोक कर लेगा। तो यहाँ पे हमें ऐड करने की ज़रूरत नहीं है कुछ भी एक्स्ट्रा। तो ये देखिए थोड़ा थोड़ा करके हम यहाँ पे बेसन ऐड करेंगे। अभी आप देख सकते हैं ये ड्राई है तो थोड़ा सा बेसन मैंने यहाँ पे और ऐड कर दिया। और इसे अच्छे से पत्तों के साथ मिक्स कर लेंगे, अजवाइन के पत्तों के साथ। आपको लगे कि ये कंबाइन हो जा रहा है तो फिर बेसन ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये जो देखिए बिल्कुल यहाँ पे जो तैयार हो जा रहा है हमारा। तो अब हम इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक। इससे पहले अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, फिर मैं डालूँगी इसमें स्वाद के अनुसार नमक। ये बिल्कुल कंबाइन हो गया है, आप देख सकते हैं बेसन के साथ पत्ते। तो अब हम बेसन वगैरह ऐड नहीं करेंगे और इस नमक को अच्छे से मिक्स कर देंगे। और कुछ एक्स्ट्रा ऐड करने की ज़रूरत नहीं। अगर आपको मिर्ची पसंद है तो आप मिर्ची डाल सकते हैं। तो ये देखिए बिल्कुल तलने के लिए तैयार है। हमने गैस पे ऑयल को गर्म करके रखा है, रिफाइंड ऑयल है। गैस का फ्लेम बिल्कुल मैंने यहाँ पे हाई करके तेल को गर्म होने के लिए चढ़ा दिया है। तेल ऑलमोस्ट हमारे यहाँ पे गर्म हो चुकी है। गैस का फ्लेम लो करेंगे और फटा फटाफट से डालेंगे इस पकौड़े को, अजवाइन के पकौड़े को। देखिए मैंने क्रश कर दिया है तो आप देखिए इस तरह से गोल गोल शेप में भी डाल सकते हैं या जिस तरह से आपको पसंद है उस तरह से इसे बना सकते हैं। बहुत ही अच्छी सी खुशबू इसकी आ रही है और बहुत ही यम्मी और टेस्टी लगते हैं ये पकौड़े। इस तरह से छोटा छोटा करके हम इसे तेल में डाल देंगे। यहाँ पे मैंने गैस का फ्लेम लो रखा है और इस तरह से तेल पे हमें इसे डालते जाना है और इसे एकदम क्रिस्पी होने तक फ्राई करना है। हेल्दी, टेस्टी और खाने में बहुत ही ज़्यादा यम्मी और स्वादिष्ट लगते हैं ये पकौड़े। तो इस तरह से फटाफट से डाल लेंगे। देखिए, और यहाँ पे मैंने गैस का फ्लेम हाई कर दिया है। और देखिए इस तरह से हमें इसे पलटना है। जब ये एक तरफ से सिक जाए, फ्राई हो जाए तो हम इसे इस तरह से पलट देंगे ताकि ये बराबर से दोनों साइड से क्रिस्पी फ्राई हो जाए। इस तरह से हम इसे देखिए दोनों साइड से अच्छे से क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे। देख सकते हैं देखने में बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लग रहे हैं ना ये पकौड़े। और घर में आप आराम से इसे किचन गार्डन में लगा सकते हैं, फटाफट से ये बढ़ जाता है और आपका जब मन करे आप इसे खा सकते हैं। तो ये देखिए हमारे जो पकौड़े हैं बस रेडी ही होने वाले हैं। थोड़ा सा हम इसे और फ्राई कर लेंगे क्रिस्पी होने तक। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पकौड़े का जो रंग है वो यहाँ पे चेंज हो चुका है। तो अब हम इसे फटाफट से तेल से बाहर निकाल लेंगे। देखिए गोल्डन ब्राउन हो चुका है, ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और यमी है। तो हम इसे निकाल लेते हैं एक बाउल पे, फिर हम इसे सर्व करेंगे। तो इसे हम तेल से चलिए फटाफट से बाहर निकाल लेते हैं। तो ये देखिए आप इसे चाय के साथ खा सकते हैं, केचप के साथ खा सकते हैं, शाम के नाश्ते में बना सकते हैं। तो ये मैं देखिए निकाल लिया, गैस का फ्लेम मैंने ऑफ कर दिया और लिया है मैंने एक यहाँ पे सर्व के लिए देखिए प्लेट और उस पर हम डालेंगे ये खूब सारे पकौड़े जो हमने तल के रखे हैं। बहुत ही यम्मी टेस्टी और इसकी जो खुशबू है बहुत ही मस्त आ रही है। तो इस तरह से मैंने पकौड़े को डाल दिया और मैं इसे सर्व करूँगी केचप के साथ। हाँ तो ये रहा केचप। तो अगर आपको मेरा वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें और bell icon भी जरूर दबाएं ताकि लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। So thank you for watching this video.